Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है, यानी कि यहाँ आइए, आपकी समस्या किसी भी क्लास की हो, किसी भी सब्जेक्ट की हो, उसका समाधान यहाँ पर मिलेगा और वो भी 100% फ्री। आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं उठानी है, क्योंकि एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है हम सभी के लिए। हमारा भविष्य, एक हमें अच्छा व्यक्तित्व देने के लिए एजुकेशन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, और वो भी जब आपको फ्री मिल रही है तो फिर चिंता किस बात की है। आइए और इसका लाभ उठाइए। आते हैं आज के वीडियो पे। आज का हमारा वीडियो है class 10th Hindi course A और बी दोनों के लिए है, यानी कि ये हमारे course a में भी आता है और बी में भी आता है। ये है व्याकरण का टॉपिक अनुच्छेद लेखन। बहुत सारे कंफ्यूजन्स होते हैं इनको लिखते समय आप लोगों को कि भाई दे दिया शीर्षक, उसके नीचे चार पांच पॉइंट्स दे दिए, अब इनको हमें कैसे लिखना है, क्या करना है, कैसे हम अच्छा लिखें कि भाई एग्जामिनर जब पढ़े तो उसको बहुत ही प्रभावशाली लगे। तो आज हम इस वीडियो में ये सारी चीज़ें समझेंगे कि लिखते समय क्या सावधानियां रखनी है और क्या-क्या चीज़ें हमें अनुच्छेद में शामिल करनी है, बहुत ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले समझेंगे कि ये अनुच्छेद लेखन होता क्या है। देखिए, बहुत सारे लोग ये कंफ्यूज करते हैं कि जैसे निबंध लेखन होता है वैसे ही अनुच्छेद लेखन होता है। बहुत डिफरेंस होता है इसके अंदर। देखिए, निबंध तो क्या होता है कि ये हमारे बहुत ही पुराने टॉपिक्स हैं जिन पे हम आराम से हमारे पढ़े पढ़ाए लिखे लिखाए होते हैं, हम उनको लिख देते हैं और इनकी वर्ड लिमिट्स भी ज़्यादा होती हैं। लेकिन अनुच्छेद लेखन हमें कम शब्दों में बहुत सारी बातों को बताना होता है, इनकी वर्ड लिमिट कम होती है, इनमें हम किसी तरह की हेडिंग्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं। बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि हम निबंध में बहुत सारी चीज़ों को बता सकते हैं, उनको लंबा लिख सकते हैं, लेकिन अनुच्छेद में ये काम हमें नहीं करना होता है। हमें मुश्किल से हर एक पॉइंट्स में दो या तीन लाइंस के अंदर डिस्कस करना होता है और लगभग कोशिश करनी होती है कि सारी बातें उन तीन लाइन के अंदर हम बता दें। कैसे, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या होता है अनुच्छेद लेखन। मानव मन में नाना प्रकार के भाव विचार आते जाते हैं। किसी विषय विशेष से संबंधित भावों विचारों के सीमित शब्दों में लिखते हुए एक अनुच्छेद में लिखना अनुच्छेद लेखन कहलाता है। कोई भी टॉपिक हमारे सामने अगर रख दिया जाए तो अगर हम उसको सोचने के लिए बैठते हैं तो हमारे मन में तरह तरह के विचार आते हैं, बहुत सारे भाव उत्पन्न होते हैं। मान लीजिए आपके सामने दे दिया गया कि रेल दुर्घटना। अब रेल दुर्घटना हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने देखी भी हो, तो आप कहीं से जा रहे हो, रास्ते में आपने किसी ने दुर्गा दुर्घटनाग्रस्त रेल देखी हो, या आपके परिवार में किसी सदस्य ने देखी हो जिसे आप जिसने आप लोगों को बताया हो विस्तार से, तो ये ऐसी चीज़ें होती है, बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने कभी नहीं देखा हो, ठीक है, हम भी मानते हैं हमने भी कभी नहीं देखा। तो अब इस दृश्य को अगर आपको बताना है तो क्या होती है रेल दुर्घटनाएं, ये आपने आपने अगर इस चीज़ से कभी सफ़र किए हैं तो आपने उसको बारे में बताना है, ये कैसे घटित हो रही है, फिर इनसे कैसे बचा जा सकता है, ये किस तरह से होती हैं, ये सारी ही चीज़ें आपको अगर रेल दुर्घटना के अंदर लिखनी पड़ती हैं। जो भी एक, जब हम खाली हमने दो शब्द बोले आपके सामने, रेल दुर्घटना, अब ये सुनते ही आपके मन में बहुत सारे विचार आने लगे, ठीक है। अब इन विचारों को लयबद्ध तरीके से लिखकर प्रस्तुत करना ही क्या कहलाता है, अनुच्छेद लेखन। हम बहुत ज़्यादा विस्तार में नहीं लिखेंगे। मान लीजिए आपने अगर सफ़र किया है तो आप उसके बारे में अगर लिखोगे तो वही एक अनुच्छेद हो जाएगा। सबसे पहले बताओ कि रेल दुर्घटना होती कहाँ है, आप कहाँ से कहाँ जा रहे थे, फिर आपने ये इस दुर्घटना को देखा, उसको देखने के बाद आपके मन में क्या विचार उठे, या आपकी ट्रेन वहाँ पे रुकी तो आपने दुर्घटनाग्रस्त लोगों की किस तरीके से मदद करी, क्या है, सारी चीज़ें आपके सामने आपके मन में आने लगेंगी। तो यही हमारा क्या कहलाता है, अनुच्छेद लेखन। इन सारी चीज़ों को लिखना अनुच्छेद लेखन के अंतर्गत आता है। अनुच्छेद लेखन भी एक कला है। इस तरह के लेखन में अनावश्यक विस्तार से बचते हुए इस तरह लेखन किया जाता है कि कोई आवश्यक तथ्य छूटने ना पाए। तो यहाँ पर क्या होता है, जैसे निबंध में हमारे पास आज़ादी होती है कि हम खुलकर अपने विचारों को रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे पास बंधन होता है। बंधन किस तरीके का होता है कि यहाँ पर हम खुलकर अपने विचारों को व्यक्त करते हैं, लेकिन कम शब्दों में हमें करना है। फालतू का डिस्कशन, मतलब फालतू की जो चीज़ की ज़रूरत नहीं है हमें वो सारी चीज़ें यहाँ डिस्कस नहीं करनी होती। बहुत ही कम शब्दों में हम सारी चीज़ों को बताते हैं, ठीक है। अब क्या आ रहा है, अनुच्छेद लेखन में निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। जब हम अनुच्छेद लेखन करने बैठते हैं तो हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। अब वो चीज़ें क्या हैं, देखिए क्या, अनुच्छेद लेखन में मुख्य विषय से भटकना नहीं चाहिए। जो भी हमारा मुख्य टॉपिक है, यानी कि जो जी शीर्षक है, जैसे मैंने बताया रेल दुर्घटना, तो आपको रेल दुर्घटना से ही बंधे रहना है। पता चला आपने एक रेल दुर्घटना देखी, आपने उसके बारे में लिख रहे थे और कभी आपने जो है आपका क्या कहते हैं, मान लीजिए आपका बस जिससे आप जा रहे हो वो दुर्घटनाग्रस्त हुई, तो रेल दुर्घटना का आप डिस्कस करते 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 बस दुर्घटना पे पहुंच गए। ये आपको नहीं करना है। आपका टॉपिक रेल दुर्घटना है और आपको उसी पे स्टिक रहना है। आप किसी और दुर्घटना पर नहीं पहुंचेंगे, ना साइकिल, ना बस, ना ट्रैक्टर, ना टेम्पो, किसी दुर्घटना पर आप नहीं पहुंचेंगे। आपको उसी पर लगकर, यानी कि जो आपका शीर्षक है उसी पर लगकर आपको लिखना है। फिर आते हैं व्यर्थ के विस्तार से बचने का प्रयास करना चाहिए। अब व्यर्थ का विस्तार कैसे होगा, देखिए हम बताते हैं। जैसे आप बोलेंगे कि हम जो है जयपुर से पटना जा रहे थे तो रास्ते में हमने देखा कि एक दुर, ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हुई, हमारी ट्रेन वहाँ रुकी, हम वहाँ पे उतरे, हमने एक यात्री को पानी पिलाया। तो इस तरह का विस्तार हमें नहीं करना। हमें क्या करना है, इसको आप कैसे लिखो? वहाँ पे हमने एक यात्री जो था घायल, उसको पानी पिलाया, उसकी क्या कहते हैं, उसका सामान उठाकर हमने प्लेटफॉर्म पे रखा, उसको खाने को दिया, जो भी है आपने जो भी किया, इसको इतना लंबा विस्तार पे नहीं लिखेंगे। इतना लंबा विस्तार हम निबंध में कर सकते हैं, लेकिन अनुच्छेद लेखन करते समय हम क्या कहेंगे कि हम जयपुर से पटना अपने रिश्तेदार के यहाँ जा रहे थे तो रास्ते में रेल दुर्घटना देखी तो वहाँ पर हमने कई रेल यात्रियों की सहायता करी, बस। अब ये नहीं है कि हमने पानी पिलाया, खाना पिलाया, उसका सामान ढूंढा, उसे प्लेटफॉर्म पे बिठाया, इतना अननेसेसरी का हमें डिस्कशन यहाँ पे नहीं करना है। हमें इसको क्या करना है, बहुत ही कम शब्दों, यानी कि हमने उसकी सहायता करी, बस इतना आपको देना है और कुछ नहीं लिखेंगे आप। तो यहाँ पर कम शब्दों में आपने अपनी पूरी बात बता दी। फिर आते हैं, वाक्यों के बीच निकटतमता और संबद्धता होनी चाहिए, यानी कि एक वाक्य से दूसरे वाक्य के बीच हम जब भी पहुंचेंगे उसके बीच में हमें संबंध बनाए रखना है। अब ये संबंध कैसे बनता है हम बताते हैं। जैसे रेल दुर्घटना के कारण, अब यहाँ पर ये का, अब रेल दुर्घटना का जो भी कारण हो, होते हैं वो सभी मानव जनित कारण होते हैं, यानी मानवों की भूल से ये हुई ये दुर्घटनाएं होती हैं, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर जैसे एक लाइन लिखोगे कि रेल दुर्घटना का अधिकतर कारण मानव जनित होता है। अब ये आप लिखने के बाद क्या होगा, रेल दुर्घटना मानव जनित होता है, इससे क्या कहते हैं, रेल दुर्घटना में काफी लोग मारे गए। अब देखिए यहाँ पर मानव जनित कारण था और आपने सीधे बता दिया कि इतने सारे लोग मारे गए। अब इन दो वाक्यों के बीच में कोई संबंध नहीं है। अब इस संबंध को हम कैसे स्थापित करेंगे, देखिए अब हमने पहली लाइन लिखी कि रेल दुर्घटना के अधिकतर कारण मानव जनित होते हैं, इनसे हमें इन भूल को हमें कम से कम और गहरी निगरानी में रखना चाहिए ताकि ऐसी भूलें ना हो, नहीं तो इनके परिणाम स्वरूप बहुत से लोगों की जानें चली जाती हैं। इस तरीके से हमें संबंध स्थापित करना पड़ता है। जब दो डिफरेंट वाक्य को जोड़ना है तो बीच में हमें एक ऐसा वाक्य डालना पड़ता है जिससे इन दोनों वाक्यों के बीच में संबंध स्थापित हो सके। एकदम से हम कहीं कुछ लिखना और एकदम से हम कुछ आ जाए, ऐसा हमको नहीं करना है। हुँ? फिर उसके बाद हम आते हैं, भाषा प्रभावपूर्ण या व प्रभावमयी होनी चाहिए। तो प्रभावमयी कैसे होनी चाहिए, प्रवाहमयी कैसी होनी चाहिए, मतलब एक प्रवाह में चले, ये हमने आपको बता दिया। प्रभावपूर्ण कैसी होनी चाहिए, हमेशा बताती आती हूँ कि आप हमेशा पर्यायवाची शब्दों का इस्तेमाल करिए। ये बहुत आवश्यक है कि आप अपनी भाषा को प्रभावशाली बनाने के लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करें, ऐसे शब्दों का उपयोग करें ताकि आप अपनी बात अन्य लोगों तक पहुंचा सकें और बहुत ही अच्छे ढंग से। अब देखिए ये वाक्य जो मैंने अभी बोला, इसको आप अपनी बातों को बहुत अच्छे तरीके से दूसरों को पहुंचा सकते हैं, ठीक है, पर्यायवाची। तो एक हमने एक वाक्य हमने क्या बोला, थोड़ा प्रभावशाली शब्दों का इस्तेमाल किया, हुँ? दूसरा हमने नॉर्मल भाषा में बोल दिया जो हमारी बोलचाल की भाषा रहती है।
यही चीजें हमें आवश्यक है, आवश्यकता है, हमें ज़रूरत है। हमें इस चीज़ की बहुत ठेस पहुंची, हमें बहुत बुरा लगा। अब देखिए, ठेस पहुंची और बुरा लगा, ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं, लेकिन फीलिंग एक ही आती है, है ना। तो आपको इसी तरह के शब्दों का इस्तेमाल करना है। दुर्घटना में बहुत से लोगों की जान की हानि होती है, ठीक है। अब बहुत से लोगों की जो है मृत्यु, जानें चली जाती हैं। अब जान की हानि होती है और जानें चली जाती हैं, बात तो एक ही है, लेकिन प्रभाव किस में हुआ, हानि होती है इसमें। तो आपको ऐसे ही शब्दों का इस्तेमाल करना है ताकि भाषा प्रभावपूर्ण बने। छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग करना चाहिए। देखिए, आपकी आपके वाक्य प्रभाव में बने रहें, इसके लिए हमेशा छोटे शब्दों का इस्तेमाल करें। बहुत लंबे लंबे शब्दों का सॉरी, बहुत लंबे लंबे वाक्यों का इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए। अगर हम बहुत लंबे वाक्यों का इस्तेमाल करेंगे ना, तो कहीं ना कहीं हमारे वाक्य में फ्लो जो है वो टूट जाएगा। तो छोटे छोटे वाक्य इस्तेमाल करिए ताकि फ्लो बना रहे। फिर आते भाषा सरल, बोधगम और सहज होनी चाहिए। तो ऐसे अब हम हमने बोला कि प्रभावशाली बनाने के लिए आप पर्यायवाची शब्दों का इस्तेमाल करिए, मगर ऐसे भी शब्दों का इस्तेमाल नहीं करिएगा कि भाषा बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाए, ठीक है ना। तो हमें यहाँ साहित्य रचना नहीं करनी है। साहित्य रचना के लिए हम बहुत सारे क्लिष्ट शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहाँ पर हम अनुच्छेद लेखन लिख रहे हैं तो हम थोड़ा वेटेज ले सकते हैं, लेकिन बहुत हैवी वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं करिएगा ताकि सामने वाले को समझने में मुश्किल ना आए। फिर अनुच्छेद लेखन उतने ही शब्दों में करना चाहिए जितने शब्द में लिखने का निर्देश की दिया गया है। उस शब्द सीमा से पांच या अधिक शब्द होने से फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर इन्होंने जो ये चीज बोली है पांच या अधिक, मान लीजिए आपको बोला गया है, जैसे आपका टेंथ क्लास है, तो आपको यहाँ पर 150 से लेकर 200 वर्ड्स तक की वर्ड लिमिट दी जाती है कि आपको अनुच्छेद लेखन इसके अंदर करना है। अब मान लीजिए आपको 150 से नीचे नहीं जाना और 200 से ऊपर नहीं जाना। सपोज आपका यहाँ पर हो जाता है 145 और यहाँ पर आपका हो जाता है 210 वर्ड्स, तो इससे फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर 150 का 120 हो गया और 210 का यहाँ 250, सॉरी 250 हो गया तो फर्क पड़ता है, क्योंकि आपका अनुच्छेद जो चेक कर रहा है वो बहुत एक्सपीरियंस आदमी है, बहुत एक्सपीरियंस एग्जामिनर है, वो आपके अनुच्छेद को देख ही समझ जाएगा कि इसने कम शब्द लिखे हैं या ज़्यादा लिखे हैं या जो वर्ड लिमिट हमने दी है उसके अंदर काम। उसको वर्ड गिनने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो तुरंत ही देखकर इस चीज़ को पहचान जाते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो वर्ड लिमिट दी गई है उससे आप ऊपर नहीं जाओ और उससे नीचे नहीं आओ, उतने पे स्टिक रहो। पाँच पाँच सात वर्ड ऊपर नीचे होते हैं तो उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अब दस दस बीस बीस वर्ड्स अगर ऊपर और नीचे होते हैं तो इससे फर्क पड़ेगा, ये ध्यान रखना है।
अब आते हैं अनु, अनुच्छेद पढ़ते समय लगे कि इसमें लेखक की अनुभूतियां समाई हैं। कहने का मतलब है जब हम उसको लिखेंगे तो हमें ये लिखना चाहिए, लगना चाहिए कि ये सारी चीज़ें हमने अनुभव करी हैं, हम ये सारी चीज़ें फील कर रहे हैं। तो आप हमेशा जब भी कोई अनुच्छेद लिखें तो उसमें अपने आप को शामिल करते हुए लिखें। अब आते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पे, क्या है आजकल अनुच्छेद कैसे पूछे जाते हैं आपसे। आजकल परीक्षा में अनुच्छेद लेखन के लिए शीर्षक और उससे संबंधित संकेत बिंदु दिए होते हैं। इन संकेत बिंदुओं को ध्यान में रखकर अनुच्छेद लेखन करना चाहिए। इन संकेत बिंदुओं को अनदेखा करके अनुच्छेद लेखन करना हितकर नहीं होता है। आज से पाँच छह साल पहले आप समझ लीजिए कि पहले शीर्षक दे दिया जाता था और आपको अनुच्छेद लेखन करना होता था, तो उसमें क्या है, कोई भी शीर्षक दे दिया आपने फटाफट लिख दिया। लेकिन अब क्या होता है, अब आपको शीर्षक दिया जाता है और उसके नीचे चार से या पांच, चार या पांच संकेत बिंदु दे दिए जाते हैं। मतलब अनुच्छेद के अंदर आपको जो कुछ भी लिखना है वो भी आपको बताया जाता है कि आप सिर्फ ये ये चीजें ही लिखेंगे, फालतू की चीजें आपको नहीं लिखनी है। तो अब ये संकेत बिंदु के आधार पर आपको कार्य करना है। अब इसमें आपको एक चीज और ध्यान रखनी है। पहले तो हम कुछ भी लिखते थे तो हमें नहीं होता था कि मान लीजिए हमको 200 वर्ड्स दे दिए गए तो अब हम 200 वर्ड्स में लिखेंगे। अब 200 वर्ड्स के अंदर आपको लिखना है, एक शीर्षक दिया गया है और उसमें संकेत बिंदु आपको कितने दिए गए हैं, आपको संकेत बिंदु दिए गए हैं चार, एक दो तीन चार। तो जाहिर सी बात है कि आपने अगर इसका डिवीजन करोगे तो हर एक वर्ड पे हम 50-50, हर एक पॉइंट पे हम 50-50 वर्ड्स में लिख सकते हैं। ठीक है, हमारा डिवीजन एकदम क्लियर है। अब मान लीजिए अब जो पहला पॉइंट है उस पर आपने ज्यादा नहीं लिखना। अब अब ये 50 वर्ड्स को आप कैसे डिवाइड करोगे? हर किसी बच्चे की राइटिंग अलग अलग होती है। किसी की राइटिंग के अकॉर्डिंग कोई छह वर्ड लिख लिखता है, कोई आठ वर्ड लिखता है, कोई दस वर्ड लिख लिखता है। तो अब आपको ये देखना है कि आपकी राइटिंग के अकॉर्डिंग आपकी एक लाइन में कितने वर्ड्स आते हैं। मान लीजिए आठ वर्ड्स भी आते हैं, तो आप अगर आठ वर्ड्स के अकॉर्डिंग देखोगे तो ये हमारा कितनी लाइंस में आ गया, ये छह से सात लाइन में आ जाएगा। अब मान लीजिए आपको पहला पॉइंट छह से सात लाइन के अंदर नहीं लिखना है, वो दो लाइन के अंदर खत्म हो जाएगा। तो अब आप क्या करो, इसकी वर्ड लिमिट में आप माइनस कर दो, ये वर्ड लिमिट में ट्वेंटी माइनस कर दो तो ये हमारा थर्टी, थर्टी वर्ड्स का आ गया, ये ट्वेंटी वर्ड्स यहाँ प्लस कर दो यानी कि हम यहाँ पर आ गए, तो ये हमारा कितना हो गया, एटी वर्ड्स का हो गया। ठीक है, यहाँ पर हमारे इस तरीके से बढ़ जाएगा। यहाँ पर हमने ट्वेंटी माइनस किया थर्टी हो गया, और यहाँ पर हमने थर्टी प्लस कर दिया तो ये हमारा एटी हो गया। ठीक है ना, तो ये हमको इस तरीके से माइनस करते हुए चलता है, चलते जाना। मान लीजिए देखिए इसको हम इसको यहाँ पर हमने क्या किया, देखिए यहाँ 50 में से हमने 20 माइनस किया, 30 बचा। अब ये जो हमारे 30, यहाँ 30 वर्ड्स हमने इस वाले पॉइंट्स में डिस्कस, फर्स्ट पॉइंट पे हमने 30 लिख दिया। अब यहाँ से चूंकि हमने 20 माइनस कर दिया था, किया था ना 20 माइनस, तो ये 20 हमने यहाँ पर प्लस कर दिया, तो ये हमारे कितने हो गए, 70 वर्ड्स हो गए टोटल। कितने हुए, 70 वर्ड्स हमने यहाँ पर लिख दिए, तो ये हो गए ना 30 70 100 वर्ड्स, ये दो पॉइंट्स के अंदर। किस, अब ये आपको डिसाइड करना है कि किस किस तरीके से आप यहाँ पर काम करेंगे, किस पॉइंट्स पे आपको ज़्यादा बताना है तो आप वो पॉइंट ज़्यादा लाइंस का दे सकते हैं, जिसमें कम लिखना है वो कम दिखा दे सकते हैं। तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि वर्ड लिमिट के अकॉर्डिंग आपके जितने भी संकेत बिंदु हैं आप उनको डिवाइड कर लेना कि कितने कितने वर्ड्स आप एक एक पॉइंट्स के अंदर देंगे। चलिए ये हो गया। अब यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल हम आपके लिए लेकर आए हैं, तो ध्यान से देखिएगा। पहला एग्जाम्पल है मिट्टी तेरे अनेक रूप। यहाँ पर एक शीर्षक दिया गया है और इस पर हमारे सामने पांच पॉइंट्स दिए गए हैं। क्या क्या पॉइंट्स हैं, हमें इन्हीं संकेत बिंदु के आधार पर जो है अपना अनुच्छेद करना है। यहाँ पर दिया गया है पहला जो हमारा संकेत बिंदु है सामान्य धारणा, यानी मिट्टी पे सामा मिट्टी के ऊपर लोगों की सामान्य धारणा क्या होती है। फिर है मानव शरीर की रचना के लिए ये कैसे आवश्यक है मिट्टी। फिर है जीवन का आधार क्या है मिट्टी, कल्याणकारी रूप में मिट्टी कैसी है और बच्चों के लिए मिट्टी का क्या महत्व है। ये पांच पॉइंट्स को हमें डिस्कस करना है। तो इनको कैसे लिखेंगे देखिए, सबसे पहले चीज आपको जो ध्यान रखनी है कि जो आपको संकेत बिंदु दिए गए हैं इन्हें एज अ हेडिंग के रूप में कहीं नहीं लिखना है। आपको ये पॉइंट डिस्कस करने हैं लेकिन हेडिंग आप कहीं पे भी नहीं डालेंगे। जैसे आप देख रहे हैं हमने पहले जो दो पॉइंट्स हैं ये पहले पैरा में हम बताएंगे कैसे हैं। प्रायः जब किसी वस्तु को अत्यंत तुच्छ बताना होता है तो लोग कह उठते हैं कि यह तो मिट्टी के भाव मिल जाएगी। लोगों की धारणा मिट्टी के प्रति भले ही ऐसी हो, परंतु तनिक सी गहराई से विचार करने पर यह धारणा गलत साबित होती है। ये यहां पर हो गया, ये हमारी क्या हो गया, मिट्टी को लेकर लोगों की धारणा क्या है। फिर आते हैं समस्त जीवधारियों, यहाँ तक कि पेड़ पौधों को भी यही मिट्टी शरण देती है। आध्यात्मवादियों का तो यहाँ तक मानना है कि मानव शरीर निर्माण के लिए जिन तत्वों का प्रयोग हुआ है उसमें मिट्टी एक रूप, मिट्टी भी एक है। तो अब आप यहाँ पर देखोगे कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने पहला संकेत बिंदु दिया और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने दूसरा संकेत बिंदु दिया। दो संकेत बिंदु हमने एक पैराग्राफ में कवर किए, लेकिन आपने ध्यान दिया कि वो जो संकेत बिंदु थे उन्हें हमने इसे एज अ हेडिंग इस्तेमाल नहीं करी, बिल्कुल नहीं करना है। हेडिंग हम निबंध में इस्तेमाल कर सकते हैं, अनुच्छेद लेखन में हम कभी भी हेडिंग का इस्तेमाल नहीं करते हैं। ये हम खास तौर से देख रहे हैं क्योंकि बहुत सारे मेरे पास ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि मैम हेडिंग्स अनुच्छेद में लिखनी है या नहीं लिखनी है। तो ये आपको मैं अभी से बता रही हूँ, हेडिंग का इस्तेमाल अनुच्छेद लेखन में बिल्कुल भी नहीं करते हैं। अब आप ऐसे समझो, जब आप इंग्लिश में एसे लिखते हो तो आप हेडिंग्स डाल देते हो, ठीक है, लेकिन जब आप पैराग्राफ राइटिंग करते हो तो क्या आप हेडिंग्स डालते हैं? नहीं डालते हैं। उसी तरीके से यहाँ हिंदी में जब हम निबंध लिखते हैं तो हम हिंदी उसमें हिंदी में हेडिंग डालते हैं, लेकिन जब हम अनुच्छेद लेखन, पैराग्राफ राइटिंग मतलब अनुच्छेद लेखन, उसमें हेडिंग नहीं डाली जाती है। ये खास तौर से इसलिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि इसके रिगार्डिंग मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, तो इनके जवाब में भी मैंने कई बार आप लोग को बताया है कि हेडिंग नहीं डाली जाती है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। चलिए दो पॉइंट्स हमारे यहाँ हो गए। अब उसके बाद हम आते हैं, जब तक शरीर जिंदा रहता है तब तक मिट्टी उसे शांति और चैन देती है और फिर मृत शरीर को अपनी गोद में समाहित कर लेती है। पृथ्वी पर जीवन का आधार यही मिट्टी है, जिसमें नाना प्रकार के फल, फसल, अन्य खाद्य वस्तुएं पैदा होती हैं, जिसे खाकर मनुष्य एवं अन्य प्राणी जीवित एवं हष्टपुष्ट रहते हैं। यह मिट्टी कीड़े मकोड़े और छोटे जीवों का घर भी है। यह मिट्टी विविध रूपों में मनुष्यों और अन्य जीवों का कल्याण करती है। तो यहाँ पर आधार और कल्याणकारी रूप, ये दो हेडिंग हमने यहाँ पर कवर करी, दो हमने पहले पहले पैराग्राफ में और दो हमने इस पैराग्राफ में कवर कर ली, ठीक है। अब आते हैं लास्ट, क्या था, बच्चों के लिए, बच्चों के लिए मिट्टी का महत्व, कुछ ऐसी हमारी हेडिंग थी, क्या था, बच्चों के लिए मिट्टी। तो अब बच्चों के लिए मिट्टी जो है वो हमारा लास्ट पैराग्राफ में हमने दिया, क्या दिया है, विभिन्न देवालयों का नवजीवन से भरकर कल्याणकारी रूप दिखाती है। मिट्टी का बच्चों से तो अटूट संबंध है, इसी मिट्टी को में लोट कर खेल कूद कर वे बड़े होते हैं और बलिष्ठ बनते हैं। मिट्टी की खिलौनों से खेल कर वे अपना मनोरंजन करते हैं। वास्तव में मिट्टी हमारे लिए विविध रूपों में नाना ढंग से उपयोगी है। तो ये हमने कर लिया। तो अब आपने यहाँ पर देखा जो पांच पॉइंट से हमने उनको किस तरीके से यहाँ पर एक्सप्लेन किया, ये आपको ध्यान रखना है। जो भी वर्ड लिमिट्स हैं उनको खास तौर से ध्यान रखना, उससे कभी भी आगे नहीं बढ़ना होगा आपको। चलिए एक एग्जाम्पल और लाई हूं आपके लिए, देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा ग्लोबल वार्मिंग मनुष्यता के लिए खतरा। अब ये हमारा टॉपिक है, यानी हमारा शीर्षक है। इसको हमारे सामने, इस टॉपिक को हमें डिस्कस करना है चार पॉइंट्स पे। चार पॉइंट्स हमारे क्या हैं, ग्लोबल वार्मिंग क्या है, फिर दूसरा है ग्लोबल वार्मिंग के कारण क्या है, तीसरा है ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव क्या है और समस्या का समाधान क्या है। ये चार पॉइंट्स पे हम इसे बताएंगे। तो कैसे देखिए, सबसे पहला हमारा आ रहा है ग्लोबल वार्मिंग क्या है।
गत एक दशक से जिस समस्या ने मनुष्य का ध्यान अपनी ओर खींचा है वह है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग का सीधा सा अर्थ है धरती के तापमान में निरंतर वृद्धि। यद्यपि ये समस्या विकसित देशों के कारण बढ़ी है, परंतु इसका नुकसान सारी धरती को भुगतना पड़ा है। ग्लोबल वार्मिंग के कारणों के कारणों के मूल में है मनुष्य की बढ़ती आवश्यकताएं और इसकी स्वार्थ वृत्ति। मनुष्य प्रगति की अंधाधुंध दौड़ में शामिल होकर पर्यावरण को अंधाधुंध क्षति पहुंचा रहा है। कल कारखानों की स्थापना, नई बस्तियों को बसाने, सड़कों को चौड़ा करने के लिए वनों की अंधाधुंध कटाई की गई है। तो अब यहाँ पर देख रहे हैं दो पॉइंट्स हमने। पहला पॉइंट हमारा यहाँ से लेकर, हम देख रहे हैं यहाँ से लेकर कहाँ तक आया, यहाँ तक, यहाँ तक हमारा पहला पॉइंट था और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा दूसरा पॉइंट था ग्लोबल वार्मिंग के कारण। पहला हमने क्या था, ग्लोबल वार्मिंग क्या है ये हमने बताया। फिर दूसरा हमारा पॉइंट क्या था, जो संकेत बिंदु था वो था हमारा ग्लोबल वार्मिंग का कारण। तो इस तरीके से हमने, आपने देखा कि तीन से चार लाइन, पहला वाला हमने तीन लाइन में कवर अप कर लिया और दूसरा हमारा चार लाइन के अंदर आ गया। तो इस तरीके से हमने इसे कवर किया कि कैसे कैसे हम करेंगे। फिर उसके बाद हमारे बचे हुए दो कारण आते हैं, दो पॉइंट आते हैं। अब इस समस्या से हमें क्या हानियां हो रही हैं और फिर है उसका समाधान। अब हानियां बहुत सारी हैं तो उसके लिए हमने ज्यादा पॉइंट्स लिए हैं। इस तरीके से कैसे देखिए, इससे पर्यावरण को दो तरफा नुकसान हुआ है। तो इन गैसों को अपनाने वाले पेड़ पौधों की कमी से ऑक्सीजन है और वर्षा की मात्रा और हरियाली में कमी आई है। इस कारण वैश्विक तापमान बढ़ता जा रहा है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण एक ओर धरती की सुरक्षा कवच ओजोन में छेद हुआ है तो दूसरी ओर पर्यावरण असंतुलित हुआ है। असमय वर्षा, अतिवृष्टि, अनावृष्टि, सर्दी गर्मी की ऋतुओं में भारी बदलाव आना ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव है। तो यहाँ पर इससे क्या प्रभाव पड़ रहा है ये हमने यहाँ पर बता दिया। ये हमारा तीसरा संकेत बिंदु था। अब चौथा आ रहा था समस्या का समाधान क्या है। ये जो ग्लोबल वार्मिंग के कारण हमारे जो तापमान बढ़ रहा है इसको हम कैसे रोक सकते हैं, कैसे इसका समाधान करेंगे। तो इन ध्रुवों पर जमी बर्फ पिघलने का खतरा उत्पन्न हो गया, जिससे एक दिन प्राणियों का विनाश का खतरा होगा। अधिकाधिक पौधे लगाकर उनकी देखभाल करनी चाहिए तथा प्रकृति से छेड़छाड़ बंद कर देनी चाहिए। इसके अलावा जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण करना होगा। आइए इसे आज से शुरू कर देते हैं क्योंकि कल तक बहुत देर हो जाएगी। तो ये हमने समस्या का समाधान बता दिया कि हमें जनसंख्या वृद्धि पर रोकना है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाने हैं, गंदगी नहीं फैलानी। तो ये सारे कारण, इन सारी चीज़ों से हम इस समस्या का समाधान कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर ये चारों पॉइंट समझा दिए। तो अब आपने देख लिया ना कि किस तरीके से हमें यहाँ पर अपनी बात को रखना है। जो चीज़ पूछी जा रही है सिर्फ हमें उतना ही बताना है, अननेसेसरी का डिस्कशन हमें यहाँ पर प्रस्तुत नहीं करना है। अनुच्छेद में ये हमें खास तौर से ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि देखिए आप फालतू का लिखोगे आपका टाइम वेस्ट होगा, आपका टाइम वेस्ट होगा, बाकी क्वेश्चन छूटेंगे और जितना आप एक्स्ट्रा लिख रहे हो उसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिले, और ज़्यादा बड़ा लिख दोगे तो एग्जामिनर उसकी तरफ देखेगा तक नहीं, उसको पढ़ने की कोशिश भी नहीं करेगा।
है ना। वर्ड लिमिट यानी कि आपको एक टाइम में बांधा जाता है कि पढ़ने में कितना, क्योंकि एग्जामिनर जब चेक करता है तो उसे एक कॉपी में भाई इतना वो इस क्वेश्चन में टाइम देगा, इतना इस क्वेश्चन में टाइम देगा, इतना वो अनुच्छेद में देगा, इतना वो पत्र में देगा। अगर आप बहुत ज़्यादा लिखोगे तो वो उसको लगेगा हम इतनी देर में एक कॉपी चेक नहीं कर पाएंगे, तो वो उसको पढ़ेगा ही नहीं। इसलिए करना आपको क्या है, सिर्फ जितना पूछा गया है उतने ही वर्ड्स के अंदर आपको काम करना है। तो ये हो गया हमारा अनुच्छेद लेखन, आपको हमने अच्छे से समझा दिया कि कैसे करना है। तो इन सारी सावधानियों को ध्यान में रखते हुए अपने अनुच्छेद को आप लिखेंगे। मस्ट एक जो मैं चीज़ बात आपसे बोलूँगी, प्रैक्टिस। जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छे तरीके से आप अनुच्छेद लिख पाएंगे, क्योंकि क्लास नाइन टेंथ में तो है ये, इसके अलावा फिर आपका इलेवन ट्वेल्थ में जब ये हिंदी में आता है तो ये नए और अप्रत्याशित विषयों पर लेखन हो जाता है। तब यहाँ पर आपको ऐसे ऐसे वो ऐसे ऐसे टॉपिक्स दिए जाते हैं जिनके बारे में आप सोच नहीं सकते लिखने के लिए। तो अभी आप अनुच्छेद पे लिखेंगे और आगे आपका आगे और ज़्यादा डिफिकल्ट टॉपिक्स आने वाले हैं, तो अभी से प्रैक्टिस शुरू करेंगे तभी आप आगे उसको लिख सकते हैं। Magnet Brains आपको 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। ये फ्री एजुकेशन आपको कैसे मिल सकती है? सिंपल, या तो आप यूट्यूब पे आइए या हमारी वेबसाइट पे आकर या हमारे ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके भी आप इन फ्री वीडियोस को देख सकते हैं। कहीं पे भी जाइए आपको 100% फ्री वीडियो ही मिलेंगे। सिर्फ एक बार ही नहीं, अगर आपको कोई एक वीडियो कोई टॉपिक ठीक से समझ में नहीं आता, आप उसे दोबारा देखना चाहते हैं तो भी आप उसे 100% फ्री देखेंगे। जितनी बार चाहें आप उतनी बार देखें, इसके लिए आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना है, ना कोई कूपन, ना ही कोई टोकन, ना कोई पैकेज, कुछ आपको नहीं लेना। तो सिंपल आपको करना क्या है, आपको जो है कहीं पर भी जाइए आपको खाली वीडियो देखना है। साथ ही आप डेली अपडेट्स के लिए हमारे सोशल अकाउंट्स पे भी जुड़ सकते हैं, जो है फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम। यहाँ पर आपके सब्जेक्ट या क्लास से रिगार्डिंग जो भी अपडेट होता है वो आपको ईजिली प्राप्त हो जाएगा। Thank you for watching, bye bye.